हेलो नमस्का दोस्तों स्वागाते बफिर से आपकी यूट्यूब चलान इंडरोमेनिया पर दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ MIUI 10 कैसे इंस्ट्रोल किया जाए और हाँ दोस्तों इस वीडियो में आप एंड तक बने रहिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कुछ ऐसी गलती जो आप कर बेठेंगे देखो 75% chances है कि वो गलते आप कर सकते हैं तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि अगर आपको उस गलती से बसना है तो तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट करें वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो दोस्तो सबसे पहले में आपको बता दू MIY 10 जो है वो अभी बीटा के अंदर चल रहा है यानि कि बीटा मोड में अभी MIY 10 आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तो बीटा में क्या होगा कि उसमें कुछ minor से v Finn फगेरा हो सकते हैं आपको बेटरी जो है वो जल्दी से ड्रेन हो जाए या फिर आपका फ़ोन च्यार्ज के लेट होए या फिर आपका फॉन हैंग ओने लग जाए और या फिर हीत जादा होए तो दोस्तों देखो ऐसा में को अभी तक कुछ भी नहीं लगाए क्योंकि अभी आप देख सकते हैं मेरे पास MIUI 10 इंस्ट्रोल्ड है और मैं आपको सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूं अब आउट फोन में जाके आप देख सकते हैं MIUI 10 ग्लोबल 8.7.19 बीटा में ठीक है सिस्टम अब्रेट में दिखा जाता हूं आप देख सकते हैं MIUI 10 अभी मेरे फॉन में इंस्ट्रोल है और अभी तक ऐसी कोई भी प्रोब्लम या कोई ऐसा इस्यू नहीं देखने को मिला है जिससे की कोई प्रोब्लम फेस करनी पड़े सब पहले जैसा जो जो Mark N segunda को मिलता था वैंचरी है लेकिन एन-धियम टेयन में जो चेंजिसे जो रहा में जो चेंजिसे सब देखने को मुझे अ कि मिले और इन्याव से काफियादा इंप्रेसिव हुं तो दोस्तों मैं आपको बता दूँंकि मैं आ उन्स्टोल करें मुझे च कैसे इसे इसे इंस्ट्रोल करें और अगर मुझे कोई भी प्रोलम आती तो मैं इस आपको इंस्ट्रोल करने के लिए नहीं कहता तो चलिए मैं स्टेप बताता हूं कैसे इंस्ट्रोल करें तो सबसे पहले आपको जाना है क्रॉम के अंदर और प्रॉम में आने के बाद में आपको यह पर सर्च बार में टाइप करना है तो दोस्तों आप देख सकते हैं उपर लिखा हुआ आ गया है en.miu.com तो दोस्ते यह मैं पहले ही सर्च कर चुका था इसलिए मुझे से सजेशन कर दिया है तो मैं और इसको सर्च करता हूं और सर्च करने के बाद में आप जो है डारेक्टली पहुच जाएंगे miui के फोरम की ओफिशल वेबसाइट पर तो नीचे नीचे आपको दिख जाएगा का स्विश टू PC साइट उसके आप टैप करेंगे टैप करने के बाद में आपको पर कौने में दिख जाएगा miui 10 के पास में डाउनलोड का एक सेक्शन उसका आप टैप करेंगे यहां पे उन सभी डिवाइजिस के नाम है जिनको की miui 10 मिल चुका है बिटा के अंदर तो आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको यहां पर रेडमी 4a भी देखने को मिल जाएगा रेडमी 4x जो अभी रेडमी 4a जो मैं यूजँ कर ना हूँ देखो रेडमी 4 और रेडमी 4 x दोनों ही सेम है फॉन रेडमी 4 x से वो चाइना वर्जन में है और रेडमी 4 जो है और यहां पर आप देख सकते हैं Redmi 4X, Redmi 4X Global, तो दोस्तों आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा MIUI Official Team, वर्जन जो है वो है 8.7.19 और MIUI 10 के अंदर, इसकी जो साइज है वो आपको दिखती होगी 1.3 GB की है, चीक है, तो आप इसको सिंपली डाउनलोड पर क्लिक करके आप इ एक जिप फाइल है, और हाँ दोस्तों जिप फाइल को जो है पूरा डाउनलोड करिएगा, बीच में पोस्त मत करिएगा, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, आप सोच, for example के लिए मैं आपको बता हूँ, अगर आपने पोस्त कर दिया, ठीक है, और आप यह सोच रहे हो कि मैं दो गंटे बाद इसको दुबारा से जो यह रिजियों कर दूगा, फिर अगले दिन इसको रिजियों कर दूगा, तो जोस्तों होता है, जब आप पोस्त कर दोगे, आप जिए पैल आपने 600 MB की फाइल डाउनलोड कर लिए, बाकी बचा जो आप बाद में करोगे, तो जो आ आउट फोन एंड सिस्टम अपडेट यहां पर जाने के बाद में आपको उपर कोने में दिखेंगे थ्री डोट उसके टैब करिए उसके बाद में आप जाएए चूज अपडेट वेकेज पे और जहां पर भी आपने उसको डाउनलोड करा है वहां पर सिंपली जाने के बाद करने के बाद में आपको यहां पर फाइल को पुरी तरीकरी से अपन करके अपने फॉन में इस्टोल करने के लिए रेडी करेगा तो उसके बाद में आपके फॉन को रिबूट करने के लिए पूछेगा तो दोस्तों क्या होगा अब मैं आपको वह बात बताता हूं जो आप गलती कर बेठेंगे तो देखिए दोस्तों डिक्रिप्ट हो जाएगा ठीक है डिक्रिप्ट होने के बाद में फॉन आपसे पूछेगा कि आपका जो जितना भी फॉन में डाटा है वो सब इरेज होगा छिक है तो हम आशा करते हैं कि आपने अपना साय की सारा बेकप ले लिया होगा और अगर ले लिया है तो ओके प्रेस करेंए दोस्तों क्या होता है कि गलती से कईबार क्ये लोग नीचे दो अप्छेन आते हैं फिर दो अप्छेन आते है पहला आता है tumble आता है cancel दूसरा कreगे वो निकाल लाते हैं फिर वो क्या सोचते हैं दुबारह से से सेटिंग में जाएंगे और सिस्टम अप्डेट में जाएंगे ट्री डॉट पर कलिक करेंगे चूज अपडेट पैकेज में जाएंगे और जहां पे उनकी जुबारूशिगर ती inferior के ok पर press करेंगे और वो दुबारे से install हो जाएगी तो दोस्तो ऐसा नहीं होगा क्यों वो इसलिए नहीं होगा क्योंकि जो पहले आपने जो zip file decrypt करी थी decrypt करने के बाद में आपकी file पूरी की पूरी analyze कर ली जाएगी और जो वो zip file है वो पूरी तरीके से install होने के लिए ready होगी तो दुबारा आप करोगे तो एक तरीके से phone के लिए वो बरबाद है zip file तो आपका जितना भी download किया हुआ data था for example 1.3 GB वो सारा का सारा waste हो जाएगा और दुबारा से आपको नई zip file download करनी पड़ेगी तो क्या करेगी गा मैं आपको बताता हूँ आप जो है zip file download करके रख लीजिएगा उसके बाद में अपना जितना भी backup है वो ले लेना for example music videos जो भी है वो सब ले लेना उसके बाद में जाना download में I'm sorry system update में 3.2 पे click करना choose update package में जाके फिर उसको decrypt करने के बाद में उसको जो है okay press कर देना उसके बाद आपका phone reboot हो जाएगा और MIUI 10 में convert हो जाएगा तो ये important बात आपको ज़रूर से friends याद रखनी है कोई भी गलती मत करिएगा अग गलती करोगे तो आपका data जो है वो पूरा का पूरा वेस्ट हो जाएगा तो बस दोस्तों आज की इस video में इतना ही अगली वीडियो में मैं आपको इसका full review बताऊं MIUI 10 का क्या खास feature से क्या नहीं है तो आप देख सकते हैं MIUI 10 काफी ठीक ठाक मेरे phone में work कर रहा है नोटिफिकेशन काफी अच्छी तरीके से काफी पसंद आया नोटिफिकेशन और वोल्यूम वाले यह सब के सब जो है किस्टमाइज कर दिए गए है तो बस दोस्तों आज की इस video में इतना ही मिलते हैं अगली एक और एक एक exciting वीडियो के साथ में जब तक के लिए ख्याल रखे अपना अपनी family का तो जे हिंद वंदे मातरम थैंक्स फॉर वाचेंग